Hello everyone, welcome back to the Saamajik Guru channel. आज हम करने जा रहे हैं class 9th के Maths का sample paper. ये इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स के लिए है और ये November 2022 के exams की प्रिपरेशन के लिए है। तो सबसे पहले देख लेते हैं पेपर पैटर्न किस तरीके का होने वाला है। तो आपका पेपर जो है वो 40 मार्क्स का आएगा और आपको टाइमिंग जो है वो डेढ़ घंटे की दी जाएगी। जो पार्ट ए है उसमें एक एक नंबर के आपसे आठ क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। तो इसके अंदर पहले आठ एमसीक्यू पूछे गए हैं आपसे, ठीक है, जो कि है सबसे पहला एमसीक्यू आपसे पूछा गया है the distance of a point from the y axis is called. तो वाई एक्सिस से किसी पॉइंट की दूरी जो है उसको क्या कहा जाता है, तो उसको जो है वो एबेसिया कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है the coordinates of origin are. Origin का जो कोऑर्डिनेट होता है वो क्या होता है, वो होता है जीरो जीरो, ठीक है, यानी एक्स एक्सिस भी जीरो और वाई एक्सिस भी zero. A linear equation in two variable, कोई इक्वेशन है, लीनियर इक्वेशन है, उसमें दो वेरिएबल है, उसके कितने आंसर जो है वो हो सकते हैं, इनफाइनाइट, ठीक है, यानी कि बहुत सारे। नेक्स्ट है which is the solution of equation x minus two y is four. तो इसमें से कौन सा जो है वो इसका सॉल्यूशन है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर x की वैल्यू जो है वो डाल के देखनी पड़ेगी, ठीक है। तो जैसे x जो है, अगर मैं ये वाला ले रही हूँ, ठीक है, तो x की वैल्यू मैंने जीरो लिख दी यहाँ पे, माइनस टू है, y कितना है यहाँ पर टू है, ठीक है, यहाँ पे मैंने टू लिख दिया और वो अगर फोर के इक्वल आता है तो ये इसका आंसर है। तो टू टू तो फोर होता है, ठीक है, बट यहाँ पे क्या है माइनस फोर और वहां पे क्या है प्लस का फोर है, ठीक है, तो वो जो है वो इक्वल नहीं है, इस करके ये वाला आंसर इसका नहीं हो सकता। इसी तरीके से आप सारी वैल्यूज पुट करके देखो, ठीक है। वैसे तो यहाँ पे आप जो है वो सॉल्व कर, आपको थोड़ा सा आइडिया हो जाएगा कि क्या चीजें जो है वो यहाँ पर आ सकती है, ठीक है। तो x की वैल्यू जब मैंने फोर रखी, माइनस टू जीरो, मतलब कि जो y की वैल्यू है वो मैंने जब जीरो रखी तो वो जो है जब इसको सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, टू माइनस टू को जीरो से मल्टीप्लाई किया जीरो हो जाएगा और फोर में से जीरो माइनस किया तो फोर आएगा, ठीक है, जो कि हमारे राइट हैंड साइड के इक्वल है। That means कि जो आंसर है वो फोर फोर और जीरो होगा, यानी x जो है वो हमारा फोर होगा और y जो है वो जीरो होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसमें बोला गया है what is the total surface area of a cube. Total surface area जो है वो क्यूब का, उसको वो क्या होता है, कितना होता है, तो वो होता है सिक्स ए स्क्वायर, ठीक है। इसी तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the total surface area of a sphere. Sphere का, ठीक है, स्फीयर जो है उसका टोटल सरफेस एरिया कितना होता है, वो है फोर पाई आर स्क्वायर. अगला क्वेश्चन जो आपको दिया हुआ है उसमें बोला गया है आपसे कि in given data most frequently occurring observation is, तो जो ज्यादा बार रिपीट होता है नंबर, ठीक है, ज्यादातर आता रहता है, उसको क्या बोला जाता है, वो होता है मोड, ठीक है। Sum of the angles of a quadrilateral, एक क्वाड्रिलेटरल है उसके सभी एंगल्स का जो है वो टोटल कर दिया जाए तो वो कितना होता है, वो होता है 360 डिग्री, ठीक है।
अब यहाँ पे चार फिलअप्स पूछे गए हैं, एक एक नंबर के हैं ये सारे, ये भी पार्ट ए का ही है। आठ एमसीक्यू हो गए, चार आपके फिलअप्स हो गए, चार ट्रू फॉल्स हो जाएंगे, ठीक है। ये सारा जो है ये आपका पार्ट ए कवर करता है। इसमें आपसे क्वेश्चन पूछा गया है the horizontal line is called, जो हॉरिजॉन्टल लाइन होती है, ठीक है, उसको क्या बोला जाता है, उसको कहा जाता है x axis. The graph of x is equal to a, अब एक ग्राफ बनाया है हमने, ठीक है, जो x is equal to a का है, ठीक है, तो वो कुछ इस तरीके से बनेगा। तो ये जो है क्या है कि is a straight line parallel to, तो ये किसके लाइन, किस लाइन के पैरेलल है, ये वाई एक्सिस होता है ना हमारे, तो वाई एक्सिस के पैरेलल है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है the diagonal of a parallelogram divides it into congruent triangles, ठीक है, जो डायगोनल होता है, एक पैरेललोग्राम है, ठीक है, उसका जो डायगोनल होता है वो इसे दो कॉन्ग्रुएंट, कॉन्ग्रुएंट क्या होता है बच्चों, कॉन्ग्रुएंट होता है कि उसका जो शेप है और साइज है, मतलब ये दो पार्ट में डिवाइड कर दिया इसे, तो इसका शेप और साइज जो है वो एक दूसरे से बिल्कुल ही सिमिलर है, ठीक है, सेम है कह सकते हो। वॉल्यूम ऑफ कोन इज, तो कोन का वॉल्यूम क्या होता है, वो होता है one by three pi r square h. Okay, next आते हैं fill in the sorry true false पे, ये भी एक एक नंबर के हैं सारे। इसमें आपसे बोला गया है the coordinate of origin are, तो कोऑर्डिनेट जो ओरिजिन का होता है वो जीरो जीरो होता है, ये अभी हमने एमसीक्यूज में भी किया था, तो ये बिल्कुल सही है, true. Volume of a cube, cube का वॉल्यूम जो है वो ए क्यूब होता है, तो ये भी बिल्कुल सही है, true. Mean of first five natural number is three, तो नेचुरल नंबर क्या है, वन से स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है, तो हमने वन को वन टू, ठीक है, इसके अलावा थ्री, क्योंकि फाइव बोला है ना नेचुरल नंबर, फोर और फाइव, इन सबको जो है वो प्लस कर दिया, तो इन सबको प्लस करने पर कितना आ जाएगा हमारा, टोटल बनता है हमारा फिफ्टीन, ठीक है, और कितने नंबर है ये, ये है फाइव है नंबर, तो ये हमारा बन जाएगा क्या, फिफ्टीन अपॉन फाइव। तो जब फिफ्टीन क्या बन गया आपका ये फिफ्टीन अपॉन फाइव, तो जब आप इसकी कटिंग करोगे तो आंसर जो है वो थ्री आ जाएगा, ठीक है, इन्होंने हमें थ्री ही बोला है, तो ये जो है वो करेक्ट है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है the graph of every linear equation in two variable is not a straight line, कि जो लीनियर इक्वेशन के जो टू वेरिएबल के ग्राफ बनाते हैं वो कभी भी वो जो है वो स्ट्रेट लाइन नहीं होती, तो ये गलत है, वो हमेशा ही स्ट्रेट लाइन बनाएगी, ठीक है। पार्ट बी पे आ जाते हैं, दो दो नंबर के छह क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं, यानी कि टोटल बारह नंबर का आपका पार्ट बी है। इसमें जो पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है वो है draw the graph of equation x plus y is four. तो आपने एक ग्राफ बनाना है, ठीक है, इस इक्वेशन को लेकर। तो सबसे पहले हमने x की वैल्यू डाल दी जीरो, ठीक है, तो यहाँ पे हमने x की वैल्यू जीरो रखी, प्लस में y is equal to four, zero plus y y बन जाएगा, y जो है वो फोर आ गया, ठीक है। अब इसी तरीके से हमने y की वैल्यू जो है वो जीरो रख दी, तो y की जगह पर जीरो लिख दिया, ठीक है, तो x जो है वो फोर आ गया। तो हमने जो है टेबल के अंदर कि x जो है वो हमारा कितना है, जीरो लिया था हमने, तो y फोर आया, जब हमने y जो है वो जीरो लिया तो ये फोर आया, ठीक है, हमारा टेबल बन गया। अब इसको जो है हमने ग्राफ में प्लॉट करना है। तो ग्राफ में हमने जो है वो नंबरिंग कर देनी है। ये हमारा एक्स एक्सिस हो गया, ठीक है, और ये हमारा वाई एक्सिस हो गया। अब जीरो और फोर बोला है, ठीक है, तो एक्स एक्सिस का जीरो तो यहाँ पे है, तो जीरो से लेकर फोर, ठीक है, ये पॉइंट आ गया, वहां पे हमने मार्क कर दिया, ठीक है। जो पहले वाला होता है वो एक्स होता है हमारा और जो सेकंड वाला होता है वो वाई होता है। इसी तरीके से ये बोला फोर और जीरो, तो वाई का भी जो जीरो है वो यही है और एक्स जो है वो हमें जो है वो गिवन है वो फोर है, तो एक्स का फोर यहाँ पर होगा, तो फोर और जीरो, ये जो दो पॉइंट आए हैं इन दोनों को आपने मिला देना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। इसमें बोला गया है कि आपको ये इक्वेशन दी गई है x plus two y is six, इसके चार सोल्यूशन जो है वो आपने बताने हैं, ठीक है। तो उसको भी उसी तरीके से करना है जैसे हमने पहले क्वेश्चन किया था। तो x जो है उसकी वैल्यू हमने जीरो ले ली, ठीक है, तो x की जगह पर जीरो लिख दिया, प्लस में two y is equal to six, वो एज इट इज उतार दिया, ठीक है। तो जीरो को टू वाई से प्लस किया तो टू वाई हो जाएगा, is equal to six, y is equal to, ये कटिंग हो जाएगी, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, तो यहाँ पे y की वैल्यू जो है वो कितनी आ गई, थ्री आ गई, ठीक है। यानी कि जीरो और थ्री जो है वो इसका पहला सॉल्यूशन हो गया। दूसरा सॉल्यूशन, y को अब हम जीरो ले रहे हैं, ठीक है, तो x प्लस टू वाई जो है वो जीरो हो गया, is equal to six, two zero जा जीरो, ये खत्म हो जाएगा, तो x जो है वो कितना आ गया हमारा सिक्स, ठीक है, यानी सेकंड सॉल्यूशन जो है वो सिक्स और जीरो हो गया। थर्ड के लिए हमने जो है वो x की वैल्यू जो है वो टू ले ली इस बारी, ठीक है, तो आप ये नंबर कोई भी ले सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर जो है वो टू हमने लिख दिया, प्लस में टू, y की जगह पे y लिखा इज इक्वल टू सिक्स, ठीक है, ये टू उधर प्लस हो रहा है, उधर जाके माइनस हो जाएगा, तो ये फोर आ गया, यहाँ पे भी कटिंग कर दो, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, तो y जो है वो कितना आ गया, टू आ गया, यानी कि टू और टू। अगला जो हमने नंबर लिया है वो हमने माइनस टू लिया है, ठीक है, तो यहाँ पे हमने वैल्यू पुट की, ये माइनस टू है, उधर जाके क्या हो जाएगा प्लस टू, यहाँ पे एट आ गया, अब इसकी कटिंग कर दो, टू वन जा टू, टू फोर जा एट, यानी कि y जो है वो फोर आ गया, ठीक है। तो अब ये जो हमारे आंसर्स आए हैं इनको हमने टेबल में जो है वो लिख दिया है, ठीक है। सबसे पहला x होता है तो हमने x लिख दिया, फिर जो आंसर y आया है हमारा वो हमने y लिख दिया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। Plot the point on Cartesian plane five zero two five minus three five minus three minus five, ठीक है। तो अब इन सबको जो है हमें ग्राफ में जो है वो प्लॉट करना है, तो फाइव जीरो, तो यहाँ पे देखो जो हमारा y एक्सिस है वो जीरो है, x जो है वो फाइव है, तो x तो फाइव यहाँ पे आया है ना, और ये जो है वो जीरो है, तो हमने यहाँ से लेकर जो है यहाँ पे एक पॉइंट बना दिया फाइव जीरो का, ठीक है। दूसरा बोला है टू और फाइव, तो टू और फाइव बोला है, तो हमारा x का टू जो है वो ये रहा, y का फाइव जो है वो यहाँ पर है, तो यहाँ पे जो पॉइंट बनेगा वो टू और फाइव होगा, ठीक है। अगर क्वाड्रेंट पूछा जाता है आपसे तो ये फर्स्ट क्वाड्रेंट है, ठीक है, ये सेकंड क्वाड्रेंट है, ये थर्ड क्वाड्रेंट है और ये हमारा फोर्थ क्वाड्रेंट है, ठीक है।
इसके बाद दो हमने कर लिए, हमारा बच गया माइनस थ्री और फाइव। तो माइनस थ्री जो है वो एक्स एक्सिस पे माइनस थ्री यहाँ पर है और फाइव जो है यहाँ पर है, तो यहाँ पे जो पॉइंट आएगा वो माइनस थ्री और फाइव का होगा। फिर दोनों नेगेटिव के हैं, ठीक है, दोनों नेगेटिव यानी थर्ड क्वाड्रेंट में आएगा, तो माइनस थ्री और माइनस फाइव का पॉइंट जो है वो यहाँ पर बनेगा, ठीक है। आगे बढ़ने से पहले अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आती है, हमारी वीडियोस आपके लिए किसी भी तरीके से हेल्पफुल है, तो चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि यहाँ पर इस तरीके का हेल्पफुल कंटेंट हमेशा ही अपलोड होता रहता है। आगे चलते हैं, ट्वेंटी क्वेश्चन पूछा गया है, what is the name of each part of the plane formed by horizontal and vertical line. तो जो हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइन जो मतलब कि प्लेन फॉर्म करते हैं उनका नाम आपने बताना है, ठीक है। तो जो the name of horizontal and vertical line drawn to determine the position of any point in the Cestean plane is x axis and y axis, यानी कि जो हॉरिजॉन्टल हॉरिजॉन्टल लाइन है वो एक्स एक्सिस और जो वर्टिकल लाइन है वो वाई एक्सिस। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, write the name of the point where these two lines intersect. जहाँ पे ये दोनों लाइन इंटरसेक्ट करती है उसको क्या नाम दिया जाता है, वो होता है ओरिजिन, ठीक है। जैसे कि ग्राफ में जो है वो यहाँ पर क्या होता है, ये एक्स एक्सिस है हमारा और ये वाई एक्सिस है, जहां पर ये पॉइंट एक दूसरे को काट रहे हैं इसको हम ओरिजिन कहते हैं। इसी करके जब हमने ओरिजिन के कोऑर्डिनेट पढ़े थे तो हमने पढ़ा था वो जीरो और जीरो होता है। क्लियर हो गया बच्चों आप लोगों को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the angles of the quadrilateral are in the ratio. तो क्वाड्रिलेटरल के जो एंगल्स हैं वो इस रेशियो में आपको गिवन है, तो आपने एंगल्स जो है वो फाइंड आउट करने हैं। हमने एक एमसीक्यू में क्वेश्चन पढ़ा था कि जो क्वाड्रिलेटरल है उसका जो टोटल सम ऑफ एंगल्स होता है वो कितना होता है, 360 डिग्री होता है, ठीक है। तो हम यहाँ पे जो है कॉमन रेशियो जो एंगल्स का मान लेते हैं वो एक्स मान लेते हैं, यानी कि जब हम 3x plus five x plus nine x plus thirteen x करेंगे तो वो 360 डिग्री के इक्वल होगा, ठीक है। इन सबको जब हमने टोटल कर दिया तो वो कितना बन गया 30x, और यहाँ पे आ गया 360, जीरो से जीरो जो है वो कैंसिल हो जाएगा, थ्री ट्वेल्व थर्टी सिक्स, ठीक है। तो हमारा x जो है वो 12 आ गया, यानी कि 3x है तो x की वैल्यू हम 3 के साथ जो है वो डाल देंगे, तो ये हो गया 3 मल्टीप्लाई 12। इसी तरह से 5x जो है वहां पे 5 इंटू ट्वेल्व हो जाएगा 9x, यानी कि 9 इंटू ट्वेल्व, थर्टीन एक्स यानी कि 13 इंटू ट्वेल्व। इनको मल्टीप्लाई करने पर ट्वेल्व थ्री थर्टी सिक्स डिग्री का यानी पहला एंगल हो गया, दूसरा एंगल हमारा 60 डिग्री का हो गया, फिर 13 को 12 से आपने मल्टीप्लाई किया तो ये हो गया आपका 156 डिग्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, show that each angle of a rectangle is a right angle, यानी कि जो रेक्टेंगल का जो जितने भी एंगल्स हैं, ठीक है, जैसे एंगल ए एंगल बी, ये सारे जो हैं वो 90 डिग्री के हैं। राइट एंगल तभी बनेगा जब 90 डिग्री का होगा, ठीक है। तो हमें एक रेक्टेंगल जो है वो दिया हुआ है ए बी सी डी, ठीक है। इसमें हमें प्रूफ क्या करना है कि angle A, angle B, angle C, angle D, ये सारे जो है वो 90 90 डिग्री के हैं, ठीक है।
अब हमें क्या पता है बच्चों कि रेक्टेंगल जो है वो एक पैरेललोग्राम होता है where one angle is 90 degree, जहां पर एक जो एंगल होता है वो 90 डिग्री का होता है, ठीक है। तो हमने एंगल ए जो है उसको 90 डिग्री का मान लिया, ठीक है। अब क्या है, नाउ एडी पैरेलल बीसी। अब हमें दिख रहा है एडी जो है वो बीसी के पैरेलल है, है ना, क्योंकि opposite side of a parallelogram are parallel, तो ये दोनों जो है वो क्योंकि पैरेलल होते हैं, पैरेललोग्राम की जो अपोजिट साइड्स होती है, ठीक है, वो पैरेलल होती है, इस वजह से एडी जो है वो बीसी के पैरेलल है। अब एबी जो है वो ट्रांसवर्सल भी है, ठीक है। तो इससे क्या हुआ, angle A plus angle B, यानी कि ये वाला एंगल जब आपने इसके साथ जो है वो प्लस किया तो ये क्या बन गया, 180 degree. Interior angle on the same side of transversal are supplementary. Supplementary यानी कि 180 डिग्री का एंगल बनाएंगे। तो जो भी ट्रांसवर्सल लाइन की जहां पे भी दोनों एंगल जो इंटीरियर एंगल्स बन रहे हैं उन दोनों को जब ऐड किया जाएगा तो वो 180 डिग्री का एंगल बनाएंगे। अब एंगल ए की वैल्यू मुझे पता है 90 डिग्री है, तो एंगल बी जो है यहाँ पे 90 डिग्री इधर प्लस हो रहा है, उधर जाके क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो एंगल बी जो है वो भी कितने डिग्री का हो गया, 90 डिग्री का। अब हमें पता है कि अपोजिट एंगल्स जो है पैरेललोग्राम के वो भी इक्वल होते हैं, तो एंगल सी जो है वो एंगल ए के इक्वल होगा, एंगल डी जो है वो एंगल बी के इक्वल होगा। अब हमें एंगल ए भी पता है और एंगल बी भी पता है, तो हम कह सकते हैं कि एंगल सी और एंगल डी दोनों जो है वो 90 90 डिग्री के हैं। तो इस तरीके से हमने प्रूफ कर दिया कि रेक्टेंगल के जितने भी एंगल्स होते हैं वो सारे right angle that is 90 degree का होता है, ठीक है। नेक्स्ट जो है वो पार्ट सी आ जाता है, छह छह नंबर के आपने दो क्वेश्चन आपको दिए गए हैं, ठीक है। इसमें आपसे बोला गया है diameter of a base of a cone is 10.5 centimetre. कोई कोन है, ठीक है, उसका जो है जो बेस है, ठीक है, ये कोन है, ठीक है, प्रॉपर नहीं बना बट आप समझ लो इसको। तो कोन जो है उसका बेस जो है, ठीक है, उसका जो डायामीटर है वो हमारा है 10.5 सेंटीमीटर का, ठीक है, ये हमारा है 10.5 सेंटीमीटर का। और जो उसकी स्लांट हाइट है, यानी ये वाली जो हाइट है ये हमारी है 10 सेंटीमीटर की, ठीक है। तो हमें बोला है इसका जो कर्व्ड सरफेस एरिया, ये जो घुमा हुआ ये है ना, ये हमें जो है वो पता करना है कि कितना है। तो इसके लिए हमने सबसे पहले रेडियस निकालना है। रेडियस निकालने के लिए वो डायमीटर को 2 से डिवाइड करना पड़ता है। तो यहाँ पे हमने 10.5 को 2 से डिवाइड किया तो हमारा आंसर आ गया 5.25 सेंटीमीटर, ठीक है। अब स्लांट हाइट जो है उसको हम जो है वो एल मान रहे हैं, ठीक है, जो कि है 10 सेंटीमीटर। तो जो कर्व्ड सरफेस एरिया का फॉर्मूला होता है कोन का, वो होता है पाई आर एल। पाई की वैल्यू आपको पता है, तो पाई की वैल्यू होती है 22/7। रेडियस हमने निकाला यहाँ पे 5.25, यहाँ पे इसकी वैल्यू डाल दी, और एल जो कि हमारी स्लांट हाइट है वो है 10। तो जब आपने इसको मल्टीप्लाई करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा 165 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है।
तो यहाँ पे जो है ये कर्व्ड सरफेस एरिया है, एरिया जो है वो हमेशा स्क्वायर यूनिट में निकाला जाता है, ठीक है। तो ये चीज आपने ध्यान रखनी है, वरना जितना भी आप यूनिट छोड़ देते हो एग्जाम में, ठीक है, तो हाफ मार्क्स जो है वो पर यूनिट के हिसाब से कटते हैं। या तो वो क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है या ये दूसरा क्वेश्चन है जिसमें बोला गया है एक मैच बॉक्स है, ठीक है, जिसका मेजरमेंट है वो क्यूबॉइड शेप में होता है ना, उसका मेजरमेंट जो है वो क्या है, 4 सेंटीमीटर, 2.5 सेंटीमीटर और 1.5 सेंटीमीटर, ठीक है। तो बोला है कि what will be the volume of a packet, तो एक बड़ा पैकेट है जिसके अंदर 12 इस तरीके के बॉक्सेस जो है वो रखे हुए हैं, उसका वॉल्यूम आपने बताना है, ठीक है। तो सबसे पहले हमने मैच बॉक्स का लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट जो है वो ले ली, ठीक है, तो उसका वॉल्यूम निकाल दिया। अब क्योंकि ये क्यूबॉइड है तो वॉल्यूम जो है वो क्यूबॉइड का कितना होता है, length multiply breadth multiply height, ठीक है। इन तीनों को मल्टीप्लाई कर दिया तो ये आ गया हमारा 15 सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है, क्योंकि वॉल्यूम जो होता है वो क्यूब में निकलता है, तो वो हो गया। अब इस तरीके के 12 पैकेट जो है वो डाले गए हैं, तो जो 15 है उसको हमने 12 से मल्टीप्लाई कर दिया तो हमारा आंसर आ गया 180 सेंटीमीटर क्यूब। यानी कि 12 मैच बॉक्सेस का अगर हम वॉल्यूम निकालें उस पैकेट का तो वो कितना बनेगा, 180 सेंटीमीटर क्यूब। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the blood group of 30 students of class 8 are recorded as follow. तो 30 स्टूडेंट्स के ब्लड ग्रुप जो है वो लिए गए थे, ठीक है, उनका रिकॉर्ड किया गया। इसको आपने जो है वो फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल जो है उसमें आपने शो करना है, ठीक है। तो सबसे पहले ब्लड ग्रुप आ जाएगा, टेली मार्क आ जाएगा, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स यानी कि फ्रीक्वेंसी आ जाएगी। फिर आपने कैसे करना है इसको बच्चों, जैसे आपने यहाँ पर कौन कौन से ब्लड ग्रुप है वो देख लिया, ए बी ओ और ए बी। उसके बाद ए, ए पे आपने एक लाइन डाली जैसे, ठीक है, उसके बाद यहाँ से आप कैंसिल कर देना, ठीक है। फिर जो है वो बी, तो बी पे लाइन डाली, फिर वहां से कैंसिल कर देना, ठीक है। तो इस तरीके से जब मैंने कैलकुलेट किया इसे तो ये जो है वो, ये एक जो ग्रुप होता है ये बनता है 5 का, ठीक है, 5 और यहाँ पे 4 लाइन है, यानी कि ये टोटल जो है वो 9 बना। फिर यहाँ पे ये 5 और एक 1 6 बना, 5 5 10 11 12, यहाँ पे 12 हो गया टोटल ओ ब्लड ग्रुप का, और ए बी के 3 स्टूडेंट्स थे, ठीक है। तो ये टोटल जो है वो टोटल प्लस करके देख लेना आप लोग, ये 30 है और यहाँ पर भी 30 स्टूडेंट्स बोला है, क्योंकि बहुत बार क्या होता है कि आप कोई ना कोई नंबर जो है या कोई ना कोई जो डेटा है वो स्किप कर देते हो, ठीक है, जिसकी वजह से आंसर जो है वो गलत हो सकता है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है इसमें, which is the most common and which is the rarest blood group among these students. तो सबसे ज्यादा कॉमन जो ज्यादातर लोगों में पाया जाता है ब्लड ग्रुप वो कौन सा है, ओ, ठीक है, क्योंकि 12 है ना सबसे ज्यादा है। और रेयर कौन सा ब्लड ग्रुप है, ए बी, ठीक है। या तो वो क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है या ये नेक्स्ट क्वेश्चन है जिसमें आपको बोला गया है given below are the seat won by different political parties, अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज ने जो सीट्स जीती हैं, ठीक है, इलेक्शन के दौरान, तो वो लिखा हुआ है यहाँ पर, ठीक है।
इसके बाद जो है वो आपने इसको एक बार ग्राफ में रिप्रेजेंट करना है और आपने बताना है कि कौन से पॉलिटिकल पार्टी जो है वो मैक्सिमम नंबर ऑफ सीट्स जो है वो जिसने अचीव किया है। तो वो तो हमें यहीं से पता चल रहा है, ए पार्टी ने जो है वो सबसे ज्यादा जो है वो सीट जो है वो ली है, ठीक है। तो हमने सेकंड का लिख दिया आंसर और उसके बाद जो है वो हम ग्राफ बना रहे हैं। तो हमने सारे पार्टीज के लिए जो है वो A B C D E F ऐसे करके लिखकर इसके बाद जो है वो ग्राफ यहाँ पे 75 तक है तो उससे थोड़ा सा ऊपर हमने लिखना है, ठीक है। 80 तक मैंने यहाँ पे कर दिया, 10 10 का डिफरेंस रखा है। तो 75 ए जो है वो 75 जहां पे भी बनेगा तो वहां से जो है वो स्केल मेजर स्केल से आप यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर दोगे, ठीक है। इसको बोलते हैं बार ग्राफ, ठीक है। तो इसके बाद 55 है, 55 जो है वो आपने ड्रॉ कर देनी है और इसी तरीके से आपने सी डी ई और एफ के जो है ग्राफ जो है वो ड्रॉ कर देने हैं, ठीक है। जो स्टेबल है पॉलिटिकल पार्टी, जैसे उसके नाम स्टेबल है तो वो जो है वो एक्स एक्सिस पे आ जाएगा और जो फ्लक्चुएट होता है अप एंड डाउन हो रहा है वो जो है वो आपका वाई एक्सिस पर आ जाएगा, जैसे यहाँ पे सीट्स वॉन है, ठीक है। तो यहाँ पर ये वीडियो खत्म हो जाती है। इनकेस आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन कीजिए, आपको रिप्लाई मिल जाएगा। Thank you very much.